हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम फाइनल रिव्यू करने जा रहे हैं iOS 15.2.1 का iPhone 6s में। अगर आप ये वीडियो पूरी देखते हैं तो आपको मैं बता दूंगा, पता चल जाएगा आपको कि ये अपडेट आपको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए iPhone 6s में। बाकी किसी iPhone के बारे में मैं बता सकता हूँ सिर्फ 12 के बारे में, 12 Pro के बारे में कि 12 Pro में कैसे चल रहा है। 12 Pro में तो बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन हमें प्रॉब्लम जो सबसे ज़्यादा होती थी iPhone 6s की बैटरी को लेकर के, और इसी फ़ोन में जो प्रॉब्लम्स है वो ज़्यादा हो, होती हुई हमें नज़र आ रही थी। हमारे सब्सक्राइबर्स भी बहुत सारे कमेंट्स करके कहते हैं कि सर iPhone 6s की बैटरी ख़राब है, ओवर हीट कर रहा है, ऑटोमेटिक battery drain हो रही है, कोई अपडेट 15.2 पर है या कोई बीटा इंस्टॉल कर रखा है, कुछ भी चला रहे हो। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि 15.2.1 कैसा अपडेट है। 5 दिन हो गए मुझे करीब इस फ़ोन को, इस अपडेट को यूज़ करते हुए अपने iPhone 6s में। तो मैं यहाँ पे अगर मैं सबसे पहले बात करूँ इस अपडेट की iPhone 6s में कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, तो परफॉर्मेंस सही बताऊँ तो इस अपडेट में मेरे इस iPhone 6s में एक नंबर की बहुत ही बढ़िया है। मुझे अभी तक परफॉर्मेंस से लेकर लेकर के कोई भी प्रॉब्लम अभी iPhone 6s में देखने को नहीं मिली है। चाहे मैं बात करूँ यहाँ पे कोई गेमिंग की और चाहे मैं बात करूँ नॉर्मल यूजर्स की, कोई ऐप की, या फिर यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कोई भी आपको जो है प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। बैटरी 1% क्यों दिख रही है उसका रीज़न मैं अभी बताने वाला हूँ, आगे बताने वाला हूँ। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपको, आपको इसी चैनल पर अच्छी अच्छी और वीडियोज़ एप्पल से रिलेटेड, एप्पल के अपडेट से रिलेटेड मिलती रहेंगी। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इंटरनेट स्पीड कैसी है, चाहे मैं बात करूँ यहाँ पर इसका वाईफाई और या फिर आपका मोबाइल डाटा यूज़ करते हो, तो मैं अपने इस iPhone 6s में ज़्यादातर वाईफाई यूज़ किया हूँ और या फिर अपना जो है पर्सनल हॉटस्पॉट से वाईफाई ही मैंने इसमें ज़्यादातर यूज़ किया है। तो इंटरनेट से रिलेटेड कोई भी स्पीड जो है वो मुझे स्लो दिखती हुई नज़र नहीं आई है। काफ़ी अच्छी स्पीड मुझे इस अपडेट में देखने को मिली है, चाहे मैं इसमें जो है कोई ऐप डाउनलोड करूँ या फिर जो है अपना ब्राउजिंग करूँ या फिर इसमें मैं अपना कोई भी जो है कंटेंट देखूँ अपने यूट्यूब पे, फेसबुक पे, कहीं भी, तो वो भी आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। हाँ, इससे पहले जो प्रॉब्लम होती थी वो होती थी कभी-कभी इंटरनेट से रिलेटेड, काफ़ी स्लो चल रहा था, मैं अपनी ब्राउजिंग, ब्राउजिंग करता था तब भी, लेकिन अभी तक मुझे इसमें कोई भी ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है इस अपडेट के बाद में। अब बात करें कि ओवर हीटिंग कैसी है। देखिए अभी ठंडी का मौसम चल रहा है तो ज़्यादा तक तो पता नहीं चलता है, लेकिन जब अभी गर्मी आने वाली है तो इसका आपको वैसे ही तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई रहता है, लेकिन अभी मैं बात करूँ ओवर हीटिंग की, तो ओवर हीटिंग इस अपडेट में मुझे अभी तक बिल्कुल देखने को नहीं मिली। सच में बिल्कुल एहसास ही नहीं होता कि ये ओवर हीट कर रहा है। थोड़ा सा ओवर हीट तब होता है जब आप सनलाइट में इसका रियर कैमरा यूज़ करते हो उस वक्त पे, या फिर आप इसमें चार्जिंग में लगा के कोई गेमिंग कर रहे हो तब आपको थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिल जाएगी, बाकी कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। ये हेडलाइंस पता नहीं क्यों लोड नहीं हो पा रही हैं, हो सकता है इंटरनेट इशू या फिर बैटरी का।
और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे लैग का, कोई हैंग वगैरह तो नहीं कर रहा है, तो हैंगिंग का प्रॉब्लम तो बिल्कुल भी नहीं है। जब इसमें एक परसेंट बैटरी बची है तो ये हो सकता है इसी वजह से यहाँ पे जो है लोड नहीं ले पा रहा हो। और एक परसेंट बैटरी के साथ भी अगर इसकी मैं बात करूँ परफॉर्मेंस की तो काफ़ी बढ़िया है। कोई भी आप इसमें ऐप खोलते हो तो आराम से आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ जो है लैग की या फिर ओवर हीटिंग की या फिर इसमें बात करूँ हैंग की, तो ऐसी कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है इस अपडेट में। एक परसेंट बैटरी के साथ में वो भी लो पावर मोड पे चल रहा है गैस, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे मैं सब कुछ आपको प्रूफ के सामने सब कुछ दिखा रहा हूँ। तो परफॉर्मेंस से रिलेटेड आपको कोई भी इशू iPhone 6s में देखने को नहीं मिलेगी। अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूँ कि मेरा iPhone 6s छब्बीस महीने पुराना है और इसकी जो बैटरी हेल्थ है वो बैटरी हेल्थ आप लोग देख सकते हो बयासी परसेंट है। इसकी मात्र बयासी परसेंट बैटरी हेल्थ है और ये चार्जिंग स्पीड भी इसकी ठीक ही है इस अपडेट में। अगर मैं बात करूँ इस, मुझे इसमें टोटल बैटरी बैकअप कितना मिलता है तो यहाँ पे आपको प्रूफ के साथ में दिखा देता हूँ गाइज़ कि यहाँ पे इसको मैंने लास्ट चार्ज जो है सौ परसेंट किया था मंडे को तीन बजकर चौंतीस मिनट पर, और आज है यहाँ पे आ, जो है आठ बजकर तिरपन मिनट हो रहे हैं सुबह के, और आज है गाइज़ क्या वेडनेसडे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो है वेडनेसडे उन्नीस जनवरी है, आठ बजकर तिरपन मिनट हो रहे हैं। तो करीब दोस्तों जो है कितना टाइम हो गया आप लोग अंदाज़ा लगा लीजिए। अभी जो तीन बजकर चौवन चौंतीस मिनट होंगे दोपहर के, तो उस वक्त इस फ़ोन को जो है पूरे कंप्लीट अड़तालीस घंटे करीब पचास घंटे हो जाएंगे, यानी कि दो दिन इसको कंप्लीट हो जाएंगे। तो दो दिन से अभी इसमें बैटरी एक परसेंट है और इसको जब ये हो गई थी गाइज़ बीस परसेंट, उसके बाद से ही मैंने इसमें लो पावर मोड अनेबल किया है, तभी तक उससे पहले जो है नॉर्मल मोड पे ही मैं इसको यूज़ कर रहा। तो बैटरी बैकअप आप लोगों के सामने कितना अच्छा है। कोई भी अपडेट अभी तक ऐसा नहीं था कि मैं इसको सौ परसेंट चार्ज कर लूँ और दो दिन तक बैटरी जो है रुकी रहे। इसकी बैटरी एक दिन से भी कम समय में पूरी की पूरी ड्रेन हो जाती थी, लेकिन प्रूफ आपके सामने है। इसको मैंने यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो है दो दिन से इसकी बैटरी बरकरार है। और स्क्रीन ऑन टाइम, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो आप लोग देख लीजिए, करीब डेढ़ घंटे इस फ़ोन को मैंने यूज़ किया है और वो भी नॉर्मल मोड पे। और यहाँ पे इससे आप साफ साफ पता चलता है कि इसका स्क्रीन ऑन टाइम टोटल कितना हो सकता है। अगर मैं इसको दो दिन जो है स्टैंडिंग मोड पर मत रखता, इसे यूज़ करता, तो कम से कम ये फ़ोन जो है सौ परसेंट जो है अगर मैं इसको चार्ज कर लेता तो करीब से करीब तीन घंटे का बैटरी बैकअप आराम से लगातार मुझे दे सकता है विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो ये अपडेट मेरे इस iPhone 6s के लिए बेस्ट है। अगर मैं बात करूँ इसमें क्या बग्स हैं इस अपडेट में, तो मेरे iPhone 6s में अभी तक ऐसा कोई भी बग्स मुझे देखने को नहीं मिला है, ना ही परफॉर्मेंस से रिलेटेड, ना ही बैटरी से रिलेटेड, ना ही ओवर हीटिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम मुझे iPhone 6s में अभी तक देखने को नहीं मिला है। तो यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूं कि ये अपडेट बहुत ही बेस्ट है iPhone 6s यूज़र्स के लिए, जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी बैटरी से रिलेटेड और कोई परफॉर्मेंस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैं सच में कह रहा हूँ उनके लिए ये अपडेट बेस्ट है, उनको ये अपडेट ज़रूर कर लेना चाहिए।
और मैंने तो इसको गाइस जो है उसी दिन कर लिया था, करीब पाँच दिन से यूज़ कर रहा हूँ। फ़ोन करीब काफ़ी जो है पच्चीस छब्बीस महीने पुराना है, इसके बावजूद भी गाइस इस अपडेट में जो है मुझे अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली और काफ़ी अच्छा अपडेट मिला है ये सच में गाइस। और आप लोग देख ही सकते हो यहाँ पे जो है कवरेज एक्सपायर्ड हो चुका है। और अगर आपने इस अपडेट को नहीं किया है तो मैं तो कहता हूँ कि कर लो, आप किसी का वेट मत करो। अगर आपको वीडियो चाहिए iOS 15.2.1 versus iOS जो है 15.3 बीटा 2, तो वो भी मैं बना दूंगा। उस पर आप लोग चाहते हो कौन सा बढ़िया, तो मेरा अभी तक सही बताऊँ ये ज़्यादा दिन से यूज़ कर रहा हूँ तो ये बेस्ट अपडेट लगा है। iPhone 12 Pro में भी बहुत अच्छा चल रहा है और iPhone 6s में भी बहुत ही अच्छा चल रहा है। तो आपकी कोई प्रॉब्लम हो तो वो इसमें हो सकता है ठीक हो जाए। काफ़ी सारे यूजर्स को प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि वो डिपेंड करता है आपका फ़ोन कितना पुराना है, बैटरी हेल्थ कितनी है, ये सब चीज़ें भी मायने रखती हैं। सो मेरे हिसाब से जो मैंने जो है कुछ इसमें सोचा था मैंने आपको बता दिया, जो भी मैंने अपना एक्सपीरियंस किया था इस iPhone 6s में वो भी मैंने आप लोगों तक शेयर किया। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए क्योंकि आगे भी आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। सो गाइस मिलते हैं फिर किसी नई और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।